नमस्कार कक्षा नो एक्सरसाइस 2.5 कोशन नमबर 1 इसका पांचमा भाग हम कर रहे हैं ये था उप्यूक्त सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके निम लिखित गुननफल ग्याद किजे हमारे पास आया है ये 3-2x x 3-2x जब भी बच्चों याद रखना हमेशा एक golden सा formula है दो numbers ऐसे हो कि यहाँ भी 3 है यहाँ भी 3 है यहाँ यहाँ 2x है दोनों के बीच में 1 बार माइनस है और 1 बार प्लस चाहे पहले माइनस बाद में प्लस चाहे पहले प्लस बाद में माइनस तो हमेशा ही आपने वही सरवसमी का हमेशा यूज करने है यह कौन सी x प्लस y इंटू x माइनस y यह बराबर होता है x square माइनस y square अब इसमें हमने सबसे पहले देना है x क्या है और y क्या है ठीक है तो देखो x किसके बराबर है इसमें पहली रखम है 3 तो x बराबर होगा 3 के y किसके बराबर है 2x के ठीक है बच्चो तो यह values याद रखना तो हमारी हमारे pressure में हमारे पास था 3 माइनस 2x इंटू 3 प्लस 2x तो यहाँ प्लस वाली bracket पहले है माइनस वाली बाद में यहाँ माइनस वाली bracket पहले है प्लस वाली बाद में इससे कोई फरक नहीं बढ़ता इसका जो उतर आएगा वाएगा x स्केर माइनस y स्केर तो x किसके बराबर है 3 के बराबर x का स्केर यानि 3 का स्केर माइनस y का स्केर y किसके बराबर है 2x के ब्राबर तो y का square यानि 2x का square इसे हल करिये 3 का square होगा 9 minus 2x का whole square 2 का square होता है 4 x का square होता है x square ठीक है बच्चो तो ये बड़ा असान सा वीडियो था असान सा स्वाल था ठीक है और उमीद करता हूँ आपको ये समझाया होगा एक चीज़ और बता दूँ कि इसके साथ x square नहीं है इसके साथ x square है ये like terms नहीं है समान पद नहीं है तो ये आपस में plus minus नहीं हो सकते कई बच्चे इसी को 9 minus 4 5 x square लिए देते हैं जो कि गलत है देखो इसके साथ x square नहीं है इसके साथ x square है तो यह आपस में प्लस माइनस हो ही नहीं सकते ठीक है बच्चों यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो समझ आया हो तो इसको लाइक जरूर करना जब आप लाइक करते हो वीडियो तो हमें बहुत शक्ति मिलती है मेनत करने की प्रेड़ना मिलती है दन्यवाद